हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं अपने YouTube channel one line study point में। दोस्तों मैं Azad Chauhan आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों आज हम देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन बाल मनोविज्ञान से। दोस्तों देखेंगे ये child psychology important G के मोस्ट क्वेश्चन है। दोस्तों ये जितने भी Child Psychology के क्वेश्चन है सबसे बेस्ट क्वेश्चन है। आप क्वेश्चन को देखेंगे तो कहेंगे वाकई में बेस्ट क्वेश्चन है और ये एग्जाम में सैकड़ों बार से ज़्यादा एग्जाम में पूछे जा चुके हैं दोस्तों। ठीक है, तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा और एक पेन और पेपर लेकर जरूर बैठिएगा दोस्तों, क्वेश्चन को नोट करते चलिएगा और एग्जाम से पहले इन क्वेश्चनों को रिवीजन करके जाना क्योंकि इससे बाहर नहीं आएगा। जितने भी मैं क्वेश्चन करा दूंगा उससे बाहर नहीं आएगा। दोस्तों अभी ये वन लाइनर है, उसके बाद आपका टेस्ट होगा। ठीक है, टेस्ट होगा तो आपको बताया जाएगा देखें कितना है, इसी के अंदर से टेस्ट हम करेंगे, देखते हैं कि वो कितना में कितना सही करता है। चलिए पहला क्वेश्चन लगाते हैं आपकी स्क्रीन पे। मानव विकास को सर्वाधिक रूप से कौन प्रभावित करता है? तो वंशानुक्रम व वातावरण प्रभावित करता है। दोस्तों मैं बता दूं यह class UP TET, CTET, H TET, MP TET जितने भी शिक्षक भर्ती के लिए सबसे बेस्ट क्वेश्चन है और हम देखेंगे। ठीक है, यह शिक्षक भर्ती की क्लास है। चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे कि विकास को एक सतत प्रक्रिया माना जाता है, तो बंडूरा एवं स्किनर ने किसने कहा है कि विकास को एक सतत प्रक्रिया माना है? तो किसने माना है? बंडूरा एवं स्किनर ने माना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन नोट करते चलिएगा दोस्तों, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करते चलिएगा दोस्तों, क्योंकि आपके एक लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है। ठीक है, किस अवस्था को जीवन का अनोखा काल माना जाता है? तो बाल्यावस्था को जीवन का अनोखा काल माना जाता है। वीडियो को पूरा देखिए, सबसे बेस्ट बेस्ट क्वेश्चन इसमें शामिल किए गए हैं दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन, किसने शैशवावस्था को सीखने का अनोखा काल कहा है? तो किसने कहा है सीखने का आदर्श काल कहा है या अनोखा काल कहा है? तो वैलेंटाइन ने कहा है। दोस्तों ये बहुत बार एग्जाम में प्रश्न पूछे जा चुके हैं, मैं बार बार नहीं कहूंगा कि आप नोट करिए, आप करिए। चलिए मैं सीधे आप करते हैं क्वेश्चन। किशोरावस्था बड़े संघर्ष, तनाव, तूफान और विरोध की अवस्था है, यह कथन किसका है? किसने कहा है कि किशोरावस्था संघर्ष, तनाव, तूफान और विरोध की अवस्था है? तो स्टैनले हॉल ने कहा है दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि मानव शिशु की भाषा द्वारा प्रेषण की आयु प्रारंभ होती है, तो तीन वर्ष से प्रारंभ होती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, बच्चों में बौद्धिक विकास की चार अवस्थाओं की पहचान किसके द्वारा की जाती है? तो जीन पियाजे द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन, दूसरे वर्ष के अंत तक शिशु का कितना हो जाता है?
तो सौ शब्द हो। दूसरे वर्ष के अंत तक शिशु का कितना शब्द हो जाता है? तो सौ शब्द हो जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन कि शर्म तथा गर्व जैसी भावना किस अवस्था में इसका विकास होता है कि बच्चा शर्म करने लगता है और खुद पे गर्व करने लगता है, तो किस अवस्था में इसका विकास होता है? तो बाल्यावस्था में उसका विकास होता है। अगला क्वेश्चन, किस अवस्था को बच्चे अपने सम्यक समूहों की सक्रिय सदस्य हो जाते हैं? तो किशोरावस्था में जो बच्चे होते हैं वह एक गिरोह बना लेते हैं, ठीक है, समूह बना लेते हैं। अगला क्वेश्चन, परिपक्वता का संबंध किससे है? तो परिपक्वता का संबंध विकास से है। अगला कि बाल मनोविज्ञान के आधार पर सर्वोत्तम कथन है, तो प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, यह सर्वोत्तम है। प्रश्न रहा अगला कि नैदानिक परीक्षा का मुख्य उद्देश्य है, इसका मुख्य उद्देश्य है अकादमिक कठिनाइयों के कारणों को पता लगाना। ठीक है, अकादमिक कठिनाइयों के कारणों का पता लगाना। अगला, वाइगोत्स्की के अनुसार विकास होता है, तो वाइगोत्स्की के अनुसार विकास सामाजिक अंतर और क्रियाओं का कारण होता है। अगला देखेंगे कि आधुनिक मनोविज्ञान का अर्थ है तो व्यवहार का अध्ययन करना। आधुनिक मनोविज्ञान का क्या अर्थ है? तो व्यवहार का अध्ययन करना। ठीक है, पहले आप इन क्वेश्चनों को पढ़िए वन लाइनर और उनको नोट करिएगा, उसके बाद हम टेस्ट लेंगे तो आपको चार ऑप्शन के साथ जैसे एग्जाम में पेपर आता है हम वैसे टेस्ट करेंगे, देखते हैं किन साथियों का कितना सही होता है। अगला क्वेश्चन, विकास प्रणाली में प्रगतिशील परिवर्तन है जो निश्चित लक्ष्यों की ओर और निरंतर निर्देशित हो जाता है, यह कथन किसका है? तो यह कथन दोस्तों एक बार फिर से मैं पढ़ देता हूँ इस क्वेश्चन को कि विकास प्रणाली में प्रगतिशील परिवर्तन है जो निश्चित निश्चित लक्ष्यों और निरंतर निर्देशित हो जाता है, तो यह ड्रेवर का कथन है। अगला देखेंगे, शैशवावस्था में बालक में क्या पाया जाता है? तो अनुकरण व सहयोग पाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, सॉरी, नवीन शिक्षण प्रणाली किस पर आधारित है? तो क्रिया पर नवीन शिक्षण प्रणाली आधारित है। अगला देखेंगे, बुद्धि की श्रेष्ठता का कारण प्रजाति है, यह कथन है किसका कथन है? कि बुद्धि की श्रेष्ठता का कारण प्रजाति है, यह कथन किसका है? तो क्लीन वर्ग का यह कथन है दोस्तों। अगला देखेंगे, अगला रहा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे कि वुडवर्थ चिंतन की कितनी तत्व बताए हैं? तो वुडवर्थ ने चिंतन की पांच तत्व बताए हैं। अगला देखेंगे, प्रेरणा के कितने प्रकार होते हैं? तो प्रेरणा के आपके दो प्रकार होते हैं, एक सकारात्मक और दूसरा नकारात्मक। अगला देखेंगे, अधिगम अंतरण का थॉर्नडाइक सिद्धांत कहा जाता है, तो अनुरूप तत्व का सिद्धांत अधिगम अंतरण का सिद्धांत कहा जाता है, जो थॉर्नडाइक का सिद्धांत है। दोस्तों मैं फटाफट चलूंगा, तेज चलूंगा, ठीक है, क्योंकि ज़्यादा समय नुकसान नहीं करते हैं, ठीक है। हम फटाफट देख लेंगे उन क्वेश्चनों को, बीच बीच में ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, लेकिन हाँ जरूर वीडियो के लास्ट तक देखिएगा और बताइएगा कि कैसा लगा वीडियो आप लोगों को, ठीक है। थोड़ा जूम इन कर देते हैं कि क्वेश्चन आपको पूरा दिखने लगे, ठीक है। प्रश्न, शिक्षा के क्षेत्र में सर्वाधिक महत्वपूर्ण तत्व अभिरुचि है, यह किसका विचार है? तो यह टीपी मैनन का विचार है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जूम कर देता हूं दोस्तों इनको ताकि आपको अच्छे से दिखे कि शिक्षा का खेल विधि से क्या तात्पर्य है। तो शिक्षा का खेल विधि से खेल क्रियाओं द्वारा शिक्षा देना है, ठीक है, खेल के माध्यम से भी शिक्षा को दिया जाता है। अगला क्वेश्चन, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड किससे संबंधित है? मोस्ट इंपोर्टेंट जितने भी क्वेश्चन है दोस्तों, मैं नहीं चाहते हुए बोल देता हूं कि सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन को इन वीडियो में शामिल किया गया है। वीडियो को अंत तक देखिए, क्वेश्चनों को नोट करिए। मैं बार बार कह रहा हूं कि आप क्वेश्चनों को नोट करते चलिए, ठीक है। चलिए क्वेश्चन फिर, फिर से पढ़ देता हूँ। Operation black board, operation black board किससे संबंधित है? तो यह प्राथमिक विद्यालयों में न्यूनतम सुविधाओं से संबंधित है। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं हम। अगला, कक्षा शिक्षण के समय शिक्षक द्वारा अपनी आवाज में उतार चढ़ाव किस कौशल के अंतर्गत आता है? तो यह उद्दीपन परिवर्तन के अंतर्गत आता है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं दोस्तों, और अगला क्वेश्चन ये रहा कि अंतर्दृष्टि का सिद्धांत की जन्मदाता कौन है? तो कोहलर वर्ग है। कौन है? कोहलर है अंतर्दृष्टि सिद्धांत के जन्मदाता। अगला क्वेश्चन देखेंगे और अगला क्वेश्चन ये रहा कि यदि पहले उदाहरण फिर सिद्धांत बता बताता है, यह किस शिक्षण पद्धति की ओर इंगित करता है? कि प्रश्न को पहले समझिए, यदि पहले उदाहरण देते हैं फिर सिद्धांत बताते हैं तो यह किस शिक्षण पद्धति की ओर इंगित करते हैं? तो यह आगमन विधि की ओर इंगित करते हैं। अगला क्वेश्चन, मूल्यांकन में ब्लूप्रिंट का संबंध किससे है? तो प्रश्न पत्र निर्माण से है। अब एग्जाम में पूछ देगा दोस्तों कि मूल्यांकन में ब्लूप्रिंट का संबंध किससे है, तो आपका आंसर सही क्या होना चाहिए? सही यही होना चाहिए कि प्रश्न पत्र निर्माण से है, ठीक है। अगले क्वेश्चन बताइए, अनुभव एवं प्रशिक्षण के कारण व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं? तो अधिगम कहते हैं। व्यवहार में परिवर्तन होना ही अधिगम के कारण होते हैं। अगले क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन, खेल से किस प्रकार का अनुशासन उत्पन्न होता है? तो आत्म अनुशासन उत्पन्न होता है खेल से। अगला क्वेश्चन, मनोविज्ञान की अंग्रेजी पर्याय साइकोलॉजी शब्द की उत्पत्ति हुई है तो ग्रीक भाषा से हुई है। अगला क्वेश्चन, मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक कौन थे? तो फ्रायड थे। फ्रायड मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक थे। अगला, समूह खंड बुद्धि का सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो थर्स्टन है। समूह खंड बुद्धि के प्रतिपादक कौन है? तो थर्स्टन है। दोस्तों मैं दो बार पढ़ देता हूं ताकि आपको किसी किसी क्वेश्चन में डाउट ना हो कि स्याही धब्बा शिक्षण विधि के प्रतिपादक कौन है? तो हरमन रोरसा, रोरसा है। कौन है? हरमन रोरसा है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों कि क्रिया प्रसूत अनुबंधन का सिद्धांत किसने दिया है? तो बी एफ स्किनर ने दिया है। स्किनर ने दिया है, इनका पूरा नाम बी एफ स्किनर है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा किसे माना जाता है? तो पूर्व प्राथमिक कक्षा को भाषा शिक्षण की प्रथम कक्षा माना जाता है। अगला क्वेश्चन, किस स्तर के बच्चे अपने समकक्ष वर्ग से सक्रिय सदस्य बनते हैं? तो किशोरावस्था में, किशोरावस्था के स्तर के बच्चे जो होते हैं समकक्ष वर्ग में सक्रिय सदस्य बनते हैं। किशोरावस्था आपसे एग्जाम में पूछ दे कि कितने से कितने वर्ष के बीच होती है, तो दोस्तों किशोरावस्था आपका बारह, बारह या तेरह से अट्ठारह या उन्नीस के बीच में होती है। ऐसा कह सकते हैं बारह से अट्ठारह के बीच में या तेरह से उन्नीस के बीच में होती है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, चिंतन अनिवार्य रूप से है क्या है? एक है चिंतन अनिवार्य संज्ञानात्मक गतिविधि है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा में फ्रॉबेल का महत्वपूर्ण योगदान था तो किंडरगार्टन का विकास करना था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिक्षा का उद्देश्य क्या होना चाहिए या शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए तो क्या होना चाहिए? तो होना चाहिए, उत्तर हो जाएगा दोस्तों <clears throat> कि व्यवहारिक जीवन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन बताइएगा। अगला क्वेश्चन हमारा प्रश्न, बालक का विकास परिणाम है, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों वंशानुक्रम तथा वातावरण की अंतरक्रिया को बालक का विकास का परिणाम है। अगला क्वेश्चन देखेंगे कि आपकी कक्षा में एक छात्र देर से आता है तो आप क्या करेंगे? तो कारण, कारण जानने की चेष्टा करेंगे दोस्तों कि वह किस लिए देर से आया और किस कारण देर से आया, आखिर रीजन क्या था। ठीक है, अगला क्वेश्चन, व्यक्तिगत विद्यार्थी एक दूसरे से विकास की दर में कैसे होते हैं? तो भिन्न होते हैं। व्यक्तिगत जितने भी विद्यार्थी हैं वो विकास की दर में भिन्न भिन्न होते हैं दोस्तों, अलग अलग होते हैं। अलग देखते हैं कौन सा सीखना अस्थाई होता है, तो समझ कर सीखना आपका अस्थाई होता है। किसी चीज़ को अगर कहीं भी पढ़ रहे हैं तो आप पहले उसको समझ के सीखते हैं दोस्तों, तो आपको वह अस्थाई हो जाता है।
काफ़ी ज़्यादा दिनों तक हो जाता है और कभी रट लेते हैं तो वह भूल जाता है दोस्तों। ठीक है, समझेंगे, जिस चीज़ को एक बार समझ लिए हम तो वो जल्दी भूलता नहीं है। उसी को कहा गया है कौन सा सीखने का अस्थाई होता है, तो समझ कर सीखना ही अस्थाई कहता है। ठीक है, अगला देखेंगे क्रियात्मक अनुसंधान का उद्देश्य है। तो क्रियात्मक अनुसंधान का मुख्य उद्देश्य आपका हो जाएगा विद्यालय तथा कक्षा की शैक्षिक कार्य प्रणाली में सुधार लाना। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कोहलबर्ग का विकास सिद्धांत किससे संबंधित है? तो यह नैतिक विकास से संबंधित है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उसका भंडार गृह है। क्या है? जिन इच्छाओं की पूर्ति नहीं होती उनका भंडार गृह है, तो इदम क्या है? इदम होता है। अगला क्वेश्चन, किस अवस्था को गोल्डन एज के नाम से भी जाना जाता है? तो किशोरा अवस्था को दोस्तों गोल्डन एज के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, बार बार कहता हूं मैं, क्वेश्चनों को नोट करिएगा, जरूर करिएगा, क्योंकि आपकी भविष्य की इसमें इच्छाएं छुपी हुई हैं। आप शिक्षक भर्ती की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों इन क्वेश्चनों को जरूर आप नोट कर लेना। मैं बार-बार आपसे रिक्वेस्ट कर रहा हूं, जरूर नोट करना, आपकी शिक्षक भर्ती में बहुत कारगर साबित होंगे। ये UP TET, CTET चाहे सुपर टेट में भी दोस्तों ये आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। यह खास करके UP TET और सुपर टेट की दृष्टि से ये वीडियो बनाया गया है। ठीक है, अगला बताइएगा कि बच्चों की पढ़ाई आरंभ करने की आदर्श आयु क्या होती है? तो छः वर्ष होती है, लेकिन आज के समय में देखेंगे तो तीन वर्ष, दो तीन वर्ष से ही बच्चों को स्कूल भेज देते हैं लोग। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, आपसे एग्जाम में पूछे कि बच्चों की पढ़ाई का आरंभ, फिर से आरंभ आयु क्या होती है? तो छः वर्ष ही लगाएंगे। ये नहीं कि अपने मन से मैंने बच्चे को तीन वर्ष में स्कूल भेज दिया, चार वर्ष से स्कूल भेजना चालू कर दिया, पाँच वर्ष से ही स्कूल भेजना चालू कर दिया, तो नहीं। आपसे एग्जाम में पूछेगा कि बच्चों की आरंभ, पढ़ाई का आरंभ का आदर्श आयु है, तो छः वर्ष ही आपको टिक करके आना है, गोले को रंग के आना है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, थोड़ा सा मिनिमाइज कर दो कि पूरा क्वेश्चन आपको देखो जूम इन कर देता हूँ दोस्तों, थोड़ा छोटा तो दिखेगा। छः से चौदह वर्ष बालक बालिकाओं की शिक्षा का अधिकार संविधान के किस संशोधन से जोड़ा गया है? तो छियासीवें संशोधन से जोड़ा गया है। अगला बताइएगा, पचासी जो पचासी बुद्धि लब्धि वाले बालक की श्रेणी में किस श्रेणी में आते आते हैं? पचासी I Q, I Q या बुद्धि लब्धि वाले बालक किस श्रेणी में आते हैं? तो दोस्तों यह किस श्रेणी में आते हैं आपके? तो यह मंद बुद्धि की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, मैं इसका एक ग्राफ बना के आपको इसका वीडियो बना दूंगा और ताकि आपको यहाँ से अच्छी तरह समझ में आ जाए कि पचासी के बालक किसके अंतर्गत आते हैं या हंड्रेड के बालक किसके अंतर बुद्धि लब्धि के बालक सामान्य बुद्धि की लब्धि के अंतर्गत आते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि अंतर्मुखी और बहिर्मुखी उभयमुखी, चलिए फिर से पढ़ते हैं, अंतर्मुखी और बहिर्मुखी एवं उभयमुखी का वर्गीकरण किसके द्वारा किया गया है? तो युंग द्वारा किया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन, विकृत लिखावट से संबंधित लिखने की योग्यता में कमी किस एक लक्षण है? किसका एक लक्षण है? तो डिसग्राफिया का एक लक्षण है। यदि आपकी लिखावट से संबंधित लिखने की योग्यता में कोई कमी आती है तो यह किसका लक्षण है? तो डिसग्राफिया का लक्षण है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, बुद्धि है, बुद्धि क्या है? तो बुद्धि क्या है? आपके पास भी बुद्धि है, आप सोचिए कि बुद्धि क्या है। आपसे एग्जाम में पूछ देगा कि बुद्धि क्या है, तो बुद्धि दोस्तों सामर्थ्य का एक समुच्चय है। बुद्धि के अगला क्वेश्चन देखेंगे, वाइगोत्स्की के अनुसार बच्चे सीखते हैं, तो वाइगोत्स्की के अनुसार वयस्कों और समवयस्कों के साथ परस्पर क्रिया से सीखते हैं बच्चे। अगला क्वेश्चन, अगला बताइएगा। अगला क्वेश्चन है रहा आपकी स्क्रीन कि गिलफोर्ड द्वारा प्रतिपादित बौद्धिकता संरचना में मॉडल के कितने तत्वों को सम्मिलित किया गया है? तो मॉडल के 180 तत्वों को दोस्तों सम्मिलित किया गया है। ठीक है, अगला देखते हैं। और अगला क्वेश्चन, अल्बर्ट बंडुरा संबंधित है, किससे संबंधित है? तो शाब्दिक अधिगम से संबंधित है अल्बर्ट बंडुरा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, बुद्धि लब्धि मापन के जन्मदाता कौन है? तो बुद्धि लब्धि मापन के जन्मदाता टर्मन है। कौन है? टर्मन है। दोस्तों टर्मन याद रखिएगा इन सभी क्वेश्चनों को। आपका लास्ट क्वेश्चन रहा आपके स्क्रीन पे दोस्तों, N C T E, N C T E का पूर्ण रूप क्या होगा? तो एन से नेशनल और सी से काउंसिल ऑफ, टी से टीचर और ई से एजुकेशन, तो आपका हो जाएगा national council of teacher education, N C T E का पूर्ण रूप हो जाएगा। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक करना दोस्तों, और अपने दोस्तों को अधिक से अधिक शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों, ताकि ऐसे ही वीडियो मैं जब भी अपलोड करूं तो आप तक मिल जाए। क्योंकि आप शिक्षक भर्ती की तैयारी करना चाहते हैं तो मैं सोचता हूं कि जितने भी मेरे दोस्त मेरे मित्र हैं वो अच्छे अंक प्राप्त करें। ठीक है दोस्तों, इस चैनल पे आपको सभी चीज़ें प्रोवाइड कराई जाएंगी, वो भी बेस्ट से बेस्ट, जितनी भी अच्छे से अच्छे क्वेश्चन होंगे और जितने पूछे गए हैं और उसके आसपास के जितने क्वेश्चन बनते हैं पहले हम आपको वो कराएंगे, उसके बाद और क्वेश्चन हम आपको कराएंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे अंक से आगामी आने वाले एग्जाम में क्रैक करें, पास हों। और इसी के साथ दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम। मिलेंगे अगले वीडियो में।